उपमुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्या ने एटा जिले के अलिगंज विधानसभा श्वेत्र में जनसभा को संबोधित करते हुए कह दिया है साल 2014 से साल 2019 तक विरोधियों ने खूप कोशिश की लेकिन बीजेपी की आगे नहीं टिके साल 2017 से साल 2022 तक भू माफियाओं के खिलाफ ट्रेलर था आगे देखना कैसे बुल्डोजर चलेगा प्रदेश में भाजपा की आंधी चल रही है सपा का खाता पिछली बार चारो सीटों पर नहीं खुला इस बार भी नहीं खुलेगा वो मुंगेरी लाल के सपने देख रहे हैं केशव प्रसाद मौरिय यही नहीं रुके इसके आगे उन्होंने कहा अली गंच सीट पर सत्यपाल सिंग राठ और नहीं केशव प्रसाद को प्रत्याशी समझें मैं आपका सिर नहीं जुकने दूँगा आप मेरा सिर ना जुकने दे कमल का फूल उत्तर प्रदेश के लोगों के मन में बसा है सुरक्षा विकास के लिए हमें बोट दे सपा बसपा कॉंग्रिस ने प्रदेश को बरबात कर दिया सपा का नारा खाली प्लॉट हमारा बड़े-बड़े माफिया बिल के अंदर घुस गए इन्हें बिल में रखना है या नहीं अखिलेश यादव जी ये वही सपा है जिसने जनता को छला था ये सत्ता में नहीं आ रहे सिर्फ धंकी दे रहे हैं धंकी देने वालों की हम सूची बना रहे हैं इनकी सरकार में खुद का साथ खुद का विकास होता था इनकी सरकार में धर्म और ज्वाती के नाम पर समाज पाटा जाता था जब भाजपा की सरकार होती है तो ऐसा नहीं होता आज बताओ गरीब के घर में बिजली पहुची या नहीं ये कहते थे कि वैक्सीन भाजपा की है लेकिन वैक्सीन तो वैज्यानिकों ने बनाई है इन्हें वैज्यानिक याद नहीं आते मतदान के दिन जान झाल झाल